हेलो एब्रिवान कैसे हूँ आप सब तोगाईजास तारीक हो चुकी है 25 जुलाई 2022 और हर रोज की तरह हमारे सामने आज भी आईपियल 2023 को लेकर आईपियल की सभी 10 की 10 टीमों इसके साथ ही भारत और वेस्ट इंडीज के बीच में जो सीरीज चल रही है उसके रिगार्डिंग आर्ट काफी बड़ी और इंपॉर्टेंट अपडेट्स निकल कर आई हैं जो कि अगर आप लोग प्रिकेट और आप करते हैं हमारे आज के दिन की सबसे पहली अपडेट निकल कर आ रही है मुंबाइ इंडियन की तरफ से जहां पर मुंबाइ इंडियन के टीम ने इंग्लैंड में जाकर इंग्लैंड के जो क्लब्स हैं वहां पर जाकर काफी सारी टी-20 क्रिकेट खेली थी और हमने इसके रि यूज़ेलेंड में भी इसी तरीके के practice मकाबले खेलते वे नजर आएंगे क्लब क्रिकेट जो है महां की प्रिकेटर की quality भी काफ़ी अच्छी होती है जिसके चलते अब ये न्यूज़ेलेंड में जाकर भी सेम तरीके की series आप लोगों को खेलते वे देखने को मिलेंगे लेक ये एक बहुती बड़ा जटका लग चुका है BCCI को क्योंकि IPL के एक नहीं दो नहीं बलकि तीन-तीन स्पांसर इनको छोड़ कर चा चुके हैं सबसे पहले तो IPL का जो टाइटल स्पांसर है पेटियम उन्होंने BCCI को इस बार टाइटल स्पांसर से हटने के लिए बोल दिया भी IPL 2023 से पहले पुल आउट करना चाहते हैं तो BCCI को स्पांसर्शिप के हिसाब से जटका तो लग चुका है लेकिन अब उम्मीद यह है कि जिस तरीके से लास्ट में हमें काफी बड़ी-बड़ी बीडिंग होते हैं अजर आए उसी तरीके से इनको नए प्रमोटर्स भी मिल जाएंगे आगे बढ़ते हैं काई जरुबात करते हैं हमारे आज की दिन की तीसरी बड़ी अफटेट के बारे में और यह निकल कर आ रही है एक बार फिर से भारती प्लेयर्स के विदेशी लीग में खेलने की पिछले काफी टाइम से इस चीज़ को डिनाई करता हुआ लेकिन क्योंकि अब ऐसा टाइम आ चुका है कि लगातार जो बाहर के क्रिकेट बोर्ड है उनके पर्मिशन की जरुरत पड़ती है उनके प्लेयर्स को आई पेल में खेलने के लिए और ऐसे में अगर बिसेसी आई अपने प्लेयर्स को नहीं भेजेगा तो फिर वह देश भ वैबिलिटी इस बात की अब बन चुकी है कि भारती प्लेयर्स भी आप लोगों को विदेशी लीग जैसे की BBL या फिर इवन जो बाकी विटेलिटी टी-20 ब्लास्ट या फिर ऐसी लीग्स होती है वहां पर पार्टिस्पेट करते हुए नजर आएंगे आगे बढ़ते हैं जब 7 प्लेयर्स इंडियन और 4 प्लेयर्स फॉरं के होते थे उस टाइम पर चार ही जो विदेशी प्लेयर हैं वो इसलिए खिलाए जाते थे क्योंकि ये इंडियन प्रीमियर लीग है और आट टीमों में जो 88 प्लेयर होते थे उसमें से हमें 56 भारती प्लेयर्स लेखने को म यानि कि आप लोग 56 से 60 पर वैसे भी पहुंच रहे हो तो ऐसे में अगर फॉरन प्लेयर्स को आप एक तीम में चार से पांच भी कर देंगे तो भी कोई बहुत ज्यादा फरक नहीं पड़ेगा और इससे जो लीग है इसका रोमान चौर भी ज्यादा बढ़ जाएगा करके आ और उनकी जो वाइफ है पंखुरी उनके घर पर उनके पहले बच्चे का जन्म हुआ है जिसका नाम है कवीर जिसकी फोटो आप लोग अपनी स्क्रीन के ऊपर देख पा रहे होंगे इनोंने इस फोटो को सोचल मीडिया के ऊपर अप्लोड किया है तो आप लोग भी कॉमें सेक्षन में इनके लिए अच्छे अच्छे कॉमेंट्स लिख सकते हैं फिलाल हमारी साइट से भी इनको काफी ज्यादा क्रेजुनेशन फिलाल हम आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं हमारे आँज की च्छटी बड़ी अपडेट के बारे में और गाई यह निकलकर आ रही ह दरसल अरस्टीब सिंग भारती टीम के साथ ट्रेवल करने गए हैं वेस्ट इंडीज और अरस्टीब का अगर आप लोग परफॉर्मेंस देखो तो लास्ट के दो साल IPL में और उसके लावा डोमेस्टिक सरकिट में भी लगातार काफी ज़्यादा कंसिस्टेंटली परफॉर लालो या फिर आप अरस्टीब के स्टैट्स को मिला लो लिस्ट एक्रिकेट से दोनु में ही अरस्टीब भारी पड़ते वे नजर आते हैं खासकर अगर हम बात करें उम्रान मलीक की तो अगर आभेश खान को आप छोड़ भी दो तो उम्रान मलीक से पहले अरस्टीब ही करेंट्री ऐसे बॉलर नजर आ रहे हैं जो कि सबसे ज्यादा भारती टीम में जगर डिजर्फ करते हैं अगर आप बात करो जस्परीद रुम्रा के बाद तो कॉमेंट सेक्शन में करके आप लोग बताईए कि आप लोगों के हिसाब से अरस्टीब सिंग को आने वाली ट तो किया था कि IPL 2023 से हमें 6 टीमू के साथ विमन्स IPL स्टार्ट होते हुए देखने को मिलेगा लेकिन यहां पर जो सबसे बड़ी दिक्कत है वो है प्रमोटर्स की और उसके साथ ही विवर्शिप की बीसी सी आई तो इसको कंड़र्ट करवाना चाहता है लेकिन मैंस IPL के ल करवाता है तो उनको काफी ज्यादा उम्मीद है कि वो नुकसान में जा सकते हैं इसके वज़ा से वापस से स्केप्टिकल हो चुके हैं कि उन्हें विमन्स IPL को कंड़क्ट करवाया जाना चाहिए आप फिर नहीं कॉमेंट सेक्शन में कॉमेंट करके आप लोग बताईए आपका क्या उपीनियन इसके बारे में अगर विमन्स IPL होता है तो क्या आप लोग विमन्स IPL को देखेंगे क्या आपको लगता है कि इसकी व्यूवर्शिप उसके आसपास भी आप आईगी जो कि मैंस IPL के में देखने को मिलती है आगे बढ़ते हैं हमारे आज के दिन की आठवी और आखरी अपडेट के बारे में और यह निकल कर आ रही है संजू सैमसन की तरब से जहां पर हमने आपको बताया था कि पास्ट में किस तरीके से दो प्लेयर्स को एक तरीके से जो बाहर की के एपसी मैक्स लीग उने वाली है टीवेंटी उसमें दो भारती प्लेय किया गया था मुकेश शौद्री और उनके साथ ही चेट्मन सकारिया और उसके साथ ही सुरेश रहना भी इसले काफी टाइम से रिक्वेस्ट कर रहे हैं कि उन्हें बीबील देसी लीग में खेलने का मौका मिलना चाहिए और अब सुरेश रहना के साथ संजू सैमसन भी भार क्रिटी वैसे भी नहीं है तो संजू सैमसन सिर्फ टीवेंटी क्रिकेट पर ज्यादा फोकल्स करने की बज़र से चाहते हैं कि उनको जो दूसरे टीवेंटी लीग होती है वहां पर खेलने की पर्मिशन दीजाए जिससे कि इंटरनेशल क्रिकेट में जब भी वो नहीं खे कीजिए सबस्प्राइब तो मैं दोता हूँ आप लोगों से पनी एक लिए वीडियो में तब तक के लिए बाबाई